आप सबको हेमन पांडे का नमस्कार कोरोना से बचने के लिए सरकार अपने तरीके बता रही है उपाए बता रही है न्यू चैनल उपाए बता रहे हैं तोशिल मीडिया में यह चल रहा है लेकिन किसी को अगर यह मालूम नहीं हो तो मैं भी आपको यह बात कहना चाहता हूं क कोरोना से बचने का एक ही उपाए है वो यह कि आपने अपने पसीने की कमाई से अपने मेहनत की कमाई से जो घर बनाया है यह जिस घर में आप किराये पे रह रहे हैं आप उसमें रहिए उसका आनंद लीजिए अपने परिवार के साथ रहिए क्योंकि यह मौका दुबारा म अपने हाथों को सेनिटाइज करिए अगर नहीं है तो साबून से खूब 15-20 सेकेंड तग उसको धोईए और नहीं बालों में से भी निकल जाएगा तो इस तरह से आप पूरी तरह से करोना से बच जाएंगे आपको कोई खतरा नहीं है इस वज़े से आप अपने को अपने प देश करोना से लड़ रहा है ऐसे ही पूरा विश्व करोना से लड़ रहा है जी हां हमारे देश का हर व्यक्ति इस करोना से बचाओ के लिए संदेश दे रहा है लेकिन कुछ शरारति तत्व हैं जैसे कि आप अभी टीवी पर सब देख रहे होंगे एक विशेष धर्म वाल जो सिर्फ और सिर्फ कॉरोना फैलाने में लगे उसे हैं आज अगर हमारे देश की संख्या कॉरोना में बढ़ी है तो सिर्फ एक विचेश melod admin के लिए के लोगों के कारण ही बढ़ी है यह लोग नहीं से साथधान रहें, आप अपने घरों में रहें, घरों से बाहर ना निकलें, सेफ रहें, सुरक्षित रहें, घर के अंदर रहें, इसी बात को लेकर हमारे प्रधान मंद्री जी बार बार अपील कर रहें कि अपने घरों में रहें, सुरक्षित रहें.